Hello dear students, as usual I am Navanil Gaur from Tagore School Parbatsar and we are studying our EVS book of class 4th in this video. As you know we have completed our fourth lesson in our pre- previous video. जैसा कि आप जानते हैं अपने पिछले वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं हमारा fourth lesson which was journey of food, जो कि था जर्नी ऑफ फूड यानी भोजन की यात्रा, कैसे भोजन किसान के खेत से हमारी प्लेट तक पहुंचता है, ये हम लोगों ने स्टडी किया इस लेसन में, जर्नी ऑफ फूड में। And we have completed the lesson number 4 in our previous video. पिछले अपने वीडियो में हम लोग इस चैप्टर को कंप्लीट कर चुके हैं, जर्नी ऑफ फूड को। And today we have to start the remember points. आज हम लोगों को स्टार्ट करना है रिमेंबर पॉइंट यानी याद रखने योग्य बिंदु, जो कि इस लेसन के इंपॉर्टेंट बिंदु हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको हमें याद रखना चाहिए। रिमेंबर का मतलब होता है याद रखना। तो याद रखने के लिए कुछ खास बातें इस लेसन की यहाँ पर दी गई है। एक तरह से इस लेसन की समरी है, ये महत्वपूर्ण बातें हैं या सारांश है। तो आइए पहले हम इनको रीड करेंगे, इनको अंडरस्टैंड करेंगे और फिर हम इस लेसन के जो एक्सरसाइज यानी कि क्वेश्चन आंसर है वो स्टार्ट करेंगे। Let's start the remember point. और ये आज का जो वीडियो है ये पार्ट थर्ड है, यानी कि थर्ड वीडियो है इस लेसन का। रिमेंबर मीन्स याद रखें। Number 1 point, our food consists, हमारा भोजन बनता है, यानी किन किन चीजों से बनता है। अवर फूड कंसिस्ट्स, हमारा भोजन बनता है ऑफ सेरियल्स यानी अनाज से, पल्सेज यानी दालों से, फ्रूट्स यानी फलों से, वेजिटेबल्स यानी सब्जियों से, मिल्क यानी दूध से, एग्स यानी अंडे एंड मीट यानी मांस से। ये सब चीजें मिला करके हमारा भोजन बनता है। जरूरी नहीं है कि कोई मीट और एग्स हर व्यक्ति खाए, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो खाते हैं, इसलिए इनको भी यहाँ पर इंक्लूड किया गया है। जो वेजिटेरियंस होते हैं, जो शाकाहारी होते हैं, वो मीट और एग्स नहीं खाते हैं, वो मिल्क पीते हैं, वेजिटेबल्स खाते हैं, फ्रूट्स खाते हैं, पल्सेज खाते हैं, सेरियल्स खाते हैं। तो ये सारी चीजें भोजन के पार्ट हैं, ये इन सब से हमारा भोजन बनता है। Point, point number 2, we get food, हम भोजन को प्राप्त करते हैं फ्रॉम प्लांट्स एंड एनिमल्स। हम भोजन प्राप्त करते हैं फ्रॉम प्लांट्स यानी पौधों से, एंड एनिमल्स यानी जानवरों से। जानवरों से हमें दूध मिलता है, और दूध से कई तरह की चीज़ें हम बनाते हैं। तो एनिमल्स से भी हमें फूड मिलता है और प्लांट्स यानी पौधों से तो मिलता ही है। हम जो रोटी खाते हैं वो भी जो गेहूं है, बाजरा है, वो सब हमें प्लांट से ही मिलता है। वेजिटेबल्स जो होती है, सब्जियां, फ्रूट्स होते हैं, वो सब प्लांट से मिलते हैं। तो अपन मेनली प्लांट्स पर ही डिपेंड होते हैं भोजन के लिए, फूड के लिए। तो हमें प्लांट्स और एनिमल्स दोनों से ही हमें फूड, we get food, हम भोजन प्राप्त करते हैं। Third point, the food we eat, जो भोजन हम खाते हैं, ट्रेवल्स यानी यात्रा करता है। जो भोजन हम खाते हैं वो ट्रेवल करता है, वो यात्रा करता है ए लॉन्ग वे, एक लंबे रास्ते की, बिफोर यानी इससे पहले, it reaches our plate, ये पहुंचे हमारी प्लेट में। जो भोजन हम खाते हैं वो एक यात्रा करते हुए हमारी प्लेट तक पहुंचता है। ये हमारी प्लेट तक पहुंचता है इससे पहले इसको एक यात्रा करनी होती है। हमने पढ़ा है लेसन में कि किसान के खेत से ये फिर होलसेल मार्केट में पहुंचता है या मंडी में पहुंचता है, वहां से रिटेलर्स यानी छोटे दुकानदारों के पास पहुंचता है, फिर वहां से हम लोग इसको परचेज करके लाते हैं और फिर हम लोग इसको, मम्मी इसको कुक करती है, बनाती है इसको, और फिर हमारी प्लेट में ये पहुंचता है। तो ये अपनी प्लेट में पहुंचने से पहले एक लॉन्ग वे यानी लंबी रास्ते की ट्रैवलिंग ये करता है, भोजन एक यात्रा करके हमारे पास पहुंचता है। नेक्स्ट पॉइंट, फार्मर्स यानी किसान, ग्रो यानी उगाते हैं, सेरियल्स यानी अनाज। किसान जो होते हैं वो सेरियल्स ग्रो करते हैं यानी अनाज उगाते हैं, पल्सेज यानी दालें उगाते हैं, ऑयल सीड्स यानी, अ, तेल के जो बीज होते हैं, जिन बीजों से हमें तेल मिलता है वो उगाते हैं, स्पाइसेज यानी मसाले उगाते हैं, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स फल और सब्जियां उगाते हैं, इन their fields उनके फील्ड्स में यानी उनके खेतों में। नेक्स्ट पॉइंट, लाइव स्टॉक यानी पशुधन। जो पशु होते हैं, गाय भैंस होती है, बकरी होती है, इनको लाइव स्टॉक कहते हैं। और इनको जो किसान पालते हैं, जानवरों को जो दूध देने वाले जानवर होते हैं, उनको पालने वाले किसान लाइव स्टॉक फार्मर्स कहलाते हैं। लाइव स्टॉक फार्मर्स रियर यानी पालते हैं गॉट्स एंड शीप, बकरियां और भेड़ें, for meat, milk and wool, मांस, दूध और ऊन के लिए। तो जो दूध देने वाले पशुओं को पालते हैं उनको लाइव स्टॉक फार्मर कहते हैं। और नेक्स्ट पॉइंट है डेयरी फार्मर्स। देखिए ये तो हो गए लाइव स्टॉक फार्मर्स। फिर डेयरी फार्मर्स कौन होते हैं? डेयरी का मतलब दूध से जुड़ा हुआ व्यवसाय। डेयरी फार्मर्स रियर, जो डेयरी फार्मर्स होते हैं वो पालते हैं काउज एंड बफेलोज, यानी ये छोटे जानवर जो होते हैं बकरी और भेड़, ये पालने वाले तो लाइव स्टॉक फार्मर है। जो बड़े जानवर होते हैं दूध देने वाले, काउज एंड बफेलोज, ये जो दूध ज़्यादा देते हैं और बड़े होते हैं, उन, वो जो, उनको जो पालते हैं वो किसान डेयरी फार्मर्स कहलाते हैं। डेयरी फार्मर्स यानी डेयरी फार्मर्स रियर यानी डेयरी फार्मर्स पालते हैं काउज एंड बफेलोज, गायों और भैंसों को फॉर their milk, उनके दूध के लिए। तो दो टाइप के फार्मर्स अभी अपने देखे हैं, लाइव स्टॉक फार्मर्स और dairy farmers. Farmers take the produce, किसान लेते हैं the produce यानी उत्पादन टू होलसेल मार्केट्स। जो बड़ा मार्केट होता है, होलसेल का मतलब होता है थोक मार्केट, हिंदी में इसको थोक मार्केट यानी बाजार कहते हैं, थोक बाजार, जहां पर चीजें बड़ी मात्रा में बिकती है, थोड़ी-थोड़ी नहीं बिकती, कट्टे या बोरियों में बिकती है, 100 किलो 50 किलो के पैकेट में मिलती है। तो वहां ऐसा जो बड़ा मार्केट होता है उसको होलसेल मार्केट कहते हैं। तो किसान जो होता है, फार्मर्स टेक the produce, वो अपना प्रोड्यूस यानी अपना जो भी उत्पादन होता है उसका खेत में, उसको टेक यानी ले जाता है टू होलसेल मार्केट्स यानी बड़े मार्केट में या थोक बाजार में, और मंडीज या फिर मंडियों में। तो अपनी फसल को किसान कहाँ बेचता है? वो या तो मंडी में बेचता है या होलसेल मार्केट में बेचता है। शॉपकीपर्स यानी जो दुकानदार होते हैं, जो छोटे दुकानदार, यहाँ तो होलसेल मार्केट में तो वो आ गया। अब शॉपकीपर्स यानी दुकानदार बाई यानी खरीदते हैं फूड आइटम्स यानी भोजन के आइटम्स को फ्रॉम होलसेल मार्केट्स, बड़े थोक मार्केट से। जो शॉपकीपर्स होते हैं, दुकानदार होते हैं, वो खरीदते हैं फूड आइटम्स यानी भोजन के आइटम्स यानी भोजन, भोज्य पदार्थों को, खाने पीने की चीजों को from wholesale market. Wholesale market में कौन लेकर आया? फार्मर। और होलसेल मार्केट से फिर किसने खरीदा? शॉपकीपर ने। देखिए, फार्मर लेके कहाँ गया? होलसेल मार्केट या मंडी में। और फिर होलसेल मार्केट या मंडी से कहाँ गया वो? जो भी प्रोडक्शन था वो शॉपकीपर के पास आ गया। Shopkeeper buy the food item from wholesale markets. Wholesale market से शॉपकीपर जो होते हैं वो खरीदते हैं एंड सेल देम, उनको बेचते हैं टू अस, हमें, और शॉपकीपर फिर हमें बेचते हैं। We should store food, हमें फूड को स्टोर करना चाहिए, हमें भोजन को संग्रहित करना चाहिए या इकट्ठा करके रखना चाहिए प्रॉपरली यानी ठीक तरीके से। भोजन को स्टोर करना चाहिए, प्रॉपरली करना चाहिए यानी ठीक तरीके से करना चाहिए, सो that ताकि it does not go waste, ये वेस्ट नहीं जाए, ताकि ये खराब नहीं जाए, व्यर्थ नहीं जाए, इसलिए फूड को प्रॉपरली स्टोर करना चाहिए, ठीक प्रकार से संग्रहित करना चाहिए। And last point is food should not be wasted, भोजन वेस्ट नहीं किया जाना चाहिए।
Food should not be wasted का मतलब है भोजन को वेस्ट नहीं किया जाना चाहिए। शुड यानी चाहिए होता है, not be यानी नहीं किया जाना चाहिए। भोजन को वेस्ट नहीं किया जाना चाहिए, व्यर्थ नहीं गंवाया जाना चाहिए। तो ये थे इस लेसन के मेन पॉइंट्स जो कि हम लोग रीड कर चुके हैं, अंडरस्टैंड कर चुके हैं। ये रिमेंबर पॉइंट है, कुछ याद रखने जैसी चीजें हैं, लेकिन ये आपको रिटर्न में नहीं करना है। These are only for reading, ये केवल पढ़ने के लिए है, समझने के लिए है, हमने इनको रीड कर लिया है। अब जो आपके पास आने वाले हैं क्वेश्चंस, एक्सरसाइज, ये आपको रिटर्न में करना है। लेसन तो हम पहले ही स्टार्ट कर चुके हैं आप लोगों ने, क्योंकि हमने इसके बाद में ये गेट रेडी बॉक्स किया था, तो इसके लिए आप लोगों को ये लेसन तो आप कर ही चुके होंगे स्टार्ट। लेसन का नंबर और लेसन का नेम मेंशन करना होता है हमें, तो वो आप कर चुके होंगे शायद। ये अगर मैंने आपको रिटर्न वर्क में दिया है तो ये आप कर चुके होंगे, इसलिए दोबारा आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है अगर आप ऑलरेडी लिख चुके हैं इस लेसन को। और अगर मैंने ये नहीं दिया है तो फिर अब आपको पहले तो न्यू पेज से लेसन का नंबर और नेम उसका मेंशन करना होगा, और फिर आपको मेंशन करना है एक्सरसाइज यानी अभ्यास। ये आपको लिखना है सेंटर में, और पहले जहाँ तक भी वर्क हुआ है उसके बाद आप वन और टू लाइन लीव करें और फिर आप इसको मेंशन करें exercise. Then you have to note down the question number A, tick the correct answer. सही आंसर को टिक करें यानी सही का निशान निकालें। ये आपको क्वेश्चन नंबर जो ए है वो लेफ्ट मार्जिन में मेंशन करना है, ये वाले भी आपको लेफ्ट मार्जिन में ही मेंशन करने हैं। Question number one, cereals are grown by. Cereals यानी होता है अनाज, अनाज आर ग्रोन यानी उगाए जाते हैं, बाई यानी द्वारा। अनाज किसके द्वारा उगाया जाता है? ए में लिखा हुआ है डेयरी फार्मर्स, दूध का काम करने वाले किसानों के द्वारा, लाइव स्टॉक फार्मर्स जो, अ, छोटे पशुओं को पालने वाले किसानों के द्वारा, या फिशरमैन या जो मछुआरे होते हैं उनके द्वारा। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए गए हैं और पूछा गया है सेरियल्स आर ग्रोन बाई, कि अनाज किनके द्वारा उगाया जाता है। तो देखिए फिशरमैन के द्वारा तो अनाज नहीं उगाया जाता है क्योंकि वो तो सिर्फ मछली पकड़ने का काम करते हैं। ये दोनों ही जो है फार्मर्स तो हैं ही, दूध का काम भी ये करते होंगे, साथ में डेयरी का भी करते हैं, फार्मर्स तो हैं, ये भी फार्मर है, तो दोनों ही सेरियल्स तो जरूर उगाते हैं। तो दोनों में ही आपको करेक्ट का निशान करना है, टिक मार्क का, क्योंकि ये भी फार्मर है, ये भी फार्मर है, ठीक है, ये डेयरी का भी साथ में काम करते हैं दूध का, और ये लाइव स्टॉक ये पशुओं को पालते हैं ऊन के लिए, मीट के लिए या दूध के लिए। तो ये छोटे पशुओं को पालने वाले हैं, गाय, भेड़ बकरी को, ये पर गाय भैंस को पालने वाले हैं। तो ये दोनों ही किसान जरूर हैं और दोनों ही खेती भी करते हैं, तो दोनों सेरियल्स भी ग्रो करते हैं। तो आप दोनों को ही करेक्ट करें। एक लाइन आप लीव करें हर एक क्वेश्चन के बाद में, then you have to leave, write down the second question. Livestock farmers, जो बड़े जानवर काऊ और बफेलो रियर करने वाले जानवर फार्मर्स होते हैं वो लाइव स्टॉक फार्मर कहलाते हैं। अभी अभी हमने पढ़ा है। Livestock farmers rear animals, livestock farmer पालते हैं जानवरों को, that give, जो क्या देते हैं, तो वो दूध देने वालों को पालते हैं। क्या लिख दिया इसमें, क्रॉप्स, मीट, लाइव स्टॉक वाले देखिए अभी अभी अपन ने पढ़ा है। Livestock farmers rear goats and sheep for meat, milk and wool. Livestock, हाँ लाइव स्टॉक वाले ठीक है, हालाँकि दूध है वो, आ, ये जो डेयरी वाले होते हैं वो दूध वाले होते हैं। तो लाइव स्टॉक वालों में क्रॉप्स, जानवरों से क्या मिलता है, livestock farmers rear, livestock farmers पालते हैं एनिमल्स को, जानवरों को, that give जो कि देते हैं। तो जानवर क्या देते हैं, क्रॉप्स तो देंगे नहीं, और मीट दे सकते हैं, फिश यानी मछली वो देंगे नहीं, तो मीट ही यहाँ पर करना पड़ेगा, क्योंकि जानवर हालाँकि दूध भी देते हैं, ऊन भी देते हैं, लेकिन यहाँ पर वो लिखा हुआ नहीं है, ऑप्शन में नहीं है, न तो दूध है न ऊन है, केवल मीट लिखा हुआ है। तो इसी पे क्लिक करना पड़ेगा, राइट करना पड़ेगा, क्योंकि क्रॉप्स वो दे नहीं सकते जानवर, और फिश वो दे नहीं सकते। तो इस तरह से इसका जो टिक मार्क है वो हम बी के लिए करेंगे। तो ये फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन हो गया है आपका। बीच में आप लाइन लीव करें, ये सारा आप मेंशन करें। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Question number 3, watering the crops, यानी फसलों को पानी देना। वाटरिंग का मतलब होता है पानी देना। वाटरिंग द क्रॉप्स यानी फसलों को पानी देना is called, ये कहलाता है। फसलों को पानी देने को क्या कहते हैं? सोइंग का मतलब तो बीज बोना होता है, इरिगेशन का मतलब होता है सिंचाई, और हार्वेस्टिंग का मतलब होता है फसल को काट कर इकट्ठा करना। तो इरिगेशन होगा इसके लिए, फसलों को पानी देना सिंचाई कहलाता है, इरिगेशन कहलाता है। तो आप इसमें टिक मार्क कर देंगे। Then you have to leave one blank line, then after that you have to note down the question number 4। Farmers take the produce to, किसान ले जाता है the produce यानी उत्पादन को, टू यानी कहाँ ले जाता है, किसान कहाँ ले जाता है, शॉपकीपर के पास, होलसेल मार्केट में या हमारे घर पर। तो होलसेल मार्केट में वो ले जाके बेचता है जो फार्मर होता है। तो wholesale market is the correct answer. Then you have to leave one blank line and note down the question number B. Question number B लिखना है, फिल इन द ब्लैंक्स, खाली स्थान में भरें, विद the खाली स्थान भरें, with the with the words उन शब्दों की, उन शब्दों के साथ गिवन बिलो जो नीचे दिए गए हैं। देखिए क्या क्या वर्ड्स दिए गए हैं। फिशरमैन यानी मछुआरा होता है, मछली पकड़ने वाला। हार्वेस्टेड यानी काट कर इकट्ठी की गई। प्लोइंग यानी होता है हल चलाना या खेत, खेत को जुताई करना या उसका, उसमें हल चलाना। गनी का मतलब होता है बड़ा, और होलसेल यानी होता है थोक यानी बड़े, बड़ी क्वांटिटी। होलसेल मार्केट होता है ना, वो बड़ा बाजार, थोक बाजार, होलसेल। अब हम फिल करेंगे question number one, farmers prepare the soil, किसान तैयार करता है मिट्टी को, बाई यानी द्वारा। किसान सोइल को कैसे प्रिपेयर करता है, मिट्टी को कैसे तैयार करता है, तो हल चलाकर, प्लोइंग से करता है, प्लोइंग द फील्ड. तो यहां पर हम फिल करेंगे P L O U G H I N G, ploughing. तो यहां पर आपको फिल करना है प्लोइंग। जो भी आप वर्ड फिल करते हैं उसके नीचे अंडरलाइन जरूर लगा दें ताकि आप ये नोटिस में आ जाए कि ये वर्ड जो है वो फिल किया हुआ है। फार्मर्स प्रिपेयर द सोइल, किसान सोइल को प्रिपेयर करते हैं, मिट्टी को तैयार करते हैं, बाई प्लोइंग द फील्ड, खेत को जोत कर, जो, जोतना, जुताई करना या हल चलाना कहलाता है ploughing. Farmers pack grains, farmer pack यानी पैक करते हैं, ग्रेन्स यानी अनाज को। किसान अनाज को यानी ग्रेन्स को पैक करते हैं इन बैग्स, कौन से बैग्स में पैक करते हैं? Gunny bags, G U double N Y, G U double N Y, gunny bags का मतलब हो गया बोरी, जिसको हम बोरी कहते हैं, इंग्लिश में उसको गनी बैग्स कहते हैं। तो गनी बैग्स में किसान जो होते हैं, फार्मर्स, वो अपना ग्रेन पैक करते हैं। Question number three, when the crop is ripe, जब क्रॉप यानी फसल, इज राइप यानी पक जाती है, जब फसल पक जाती है, it is, तो ये इसको क्या करते हैं, इट इज हार्वेस्टेड, ये हार्वेस्टेड किया जाता है इसको, यानी काट कर इकट्ठा किया जाता है। H A R V E S T E D, H A R V E S T E D, harvested. तो इसको हार्वेस्टेड किया जाता है। फुल स्टॉप हर एक के लास्ट में जरूर लगाएं। क्वेश्चन नंबर फोर, शॉपकीपर्स यानी दुकानदार, बाई यानी खरीदते हैं, फूड आइटम्स यानी भोजन के पदार्थ। दुकानदार भोजन के प-, पदार्थ खरीदते हैं फ्रॉम the, कहाँ से खरीदते हैं? मार्केट। कौन से मार्केट से खरीदते हैं वो? होलसेल मार्केट से। W H O L E whole, W H O L E whole S A L E sale. Wholesale market से वो बाई करते हैं, खरीदते हैं। Question number five, catch and sell fish, पकड़ते हैं और बेचते हैं मछलियों को। कौन बेचते हैं, पकड़ते हैं? Fisherman, F I S H E R fisher, F I S H E R M A N, fisherman. Fisherman जो होते हैं, एम ई एन लिखना है क्योंकि ये प्लूरल है, एक से ज्यादा है। फिशरमैन यानी कि मछली पकड़ने वाले। अगर यहाँ पर ए होता तो एक मछली पकड़ने वाला होता, लेकिन यहाँ पर सभी मछली पकड़ने वालों को कहा जा रहा है, इसलिए हम इसको प्लूरल फॉर्म में लिख रहे हैं, बहुवचन में, तो ई लिखना है अपने को। Fisherman catch and sell fish, fisherman जो होते हैं वो पकड़ते हैं और बेचते हैं फिश को यानी मछली को। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर आपको ब्लैंक लीव लाइन लीव करनी है। Then you have note down the question number C, write true और फॉल्स, लिखिए सही या गलत, सत्य या असत्य। अगर कोई चीज सत्य है, सही है तो ट्रू लिखना है, अदरवाइज फॉल्स लिखना है। Question number one, we get food, हम प्राप्त करते हैं भोजन, फ्रॉम प्लांट्स ओनली। ओनली यानी केवल, प्लांट्स यानी पौधों, फ्रॉम यानी से, केवल पौधों से। हम भोजन केवल प्लांट्स से प्राप्त करते हैं, तो ये बात सही नहीं है क्योंकि कुछ भोजन हम एनिमल्स से भी प्राप्त करते हैं, जैसे कि हम दूध प्राप्त करते हैं एनिमल से। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि ओनली, ओनली यानी केवल प्लांट से ही प्राप्त करते हैं, तो ये बात सही नहीं है, तो इसलिए हमें लिखना है यहाँ पर false, F A L S E false. ध्यान रखिए फॉल्स आप ब्रैकेट में क्लोज जरूर करें दोनों तरफ से और उसके नीचे अंडरलाइन भी करें। जरूरी नहीं है कि आपको वन लाइन में ही हो जाए ये, अगर आपको सेकंड लाइन में करना है तो सेकंड लाइन में भी आप कर सकते हैं कुछ हिस्सा इसका, लेकिन इसको आप क्लियर लिखें, ब्रैकेट में क्लोज करें फ्रॉम बोथ साइड, दोनों साइड से, and make a underline surely, ये अंडरलाइन जरूर लगाएं फॉल्स की। Question number two, after soil is prepared, soil तैयार हो जाती है उसके बाद में फार्मर्स यानी किसान हार्वेस्ट the crops, किसान क्रॉप्स को यानी फसलों को हार्वेस्ट करते हैं यानी काट कर इकट्ठा करते हैं। तो बिल्कुल जब नहीं, ऐसा नहीं है, गलत हो गया ये तो। सोइल प्रिपेयर होने के बाद तो उसमें बीज बोया जाता है, सोइंग की जाती है, तो सोइल प्रिपेयर होते ही कहाँ से काट लेंगे फसल को, तो ये ब-, गलत बात है, तो ये भी फॉल्स है, F A L S E false.
Question number 3, dairy farmers. Dairy farmers कौन होते हैं? जो गाय भैंस को पालते हैं, जो काउ बफेलो को रियर करते हैं। रियर्स हैन एंड डक्स, मुर्गी और बतखें पालते हैं डेयरी फार्मर्स, तो ये तो गलत है, वो तो पोल्ट्री फार्मर्स होते हैं, तो ये भी फॉल्स है, F A L S E false. Next है फिशरमैन यानी मछली पकड़ने वाले, कैच यानी पकड़ते हैं, फिश यानी मछली को, फ्रॉम रिवर्स एंड सीज, नदियों और महासागरों से, बिल्कुल ठीक है, तो ये ट्रू है, T R U E true. इनके नीचे अंडरलाइन जरूर लगा दें आप। Next question, watering the crops, crops यानी फसलों को वाटरिंग यानी पानी देना, is called irrigation, ये इरिगेशन कहलाता है, सिंचाई कहलाता है। It is true, ये ट्रू है, टी आर यू ई। तो इस तरह से आपको ये ट्रू फॉल्स करने हैं। अब हम कुछ क्वेश्चंस भी कर लेते हैं, तो एक दो क्वेश्चन करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। क्वेश्चन यहाँ पर आपको ब्लैंक लाइन लीव करनी है। Question number D, answer these questions, in questions के आंसर दें। Question number 1, who grows food for us, who यानी कौन, ग्रोज यानी उगाता है, फूड यानी भोजन, फॉर अस यानी हमारे लिए। हमारे लिए फूड कौन ग्रो करता है, तो यहाँ पर हु की जगह आपको लिखना है farmer, farmers, F A R M E R S, farmers. अब यहाँ ग्रो, ग्रोज की जगह केवल ग्रो लिखेंगे, क्योंकि अगर सब्जेक्ट प्लूरल हो गया तो इसकी मेन वर्ब में से एस रिमूव हो जाएगा। तो farmers grow, G R O W grow, food for us, for us, ये आपको लिखना है। आंसर जब आप लिखेंगे तो हु की जगह अपन ने फार्मर लिखा है, फार्मर्स लिखा है, बाकी आपने जो का क्वेश्चन का जो पार्ट है वही यहाँ पर ऐड किया है, केवल एस को यहाँ से रिमूव किया है। क्यों किया है? क्योंकि यहाँ पर who singular के लिए था तो मेन वर्ब में एस ऐड हो गया, लेकिन अब हमने एस यहाँ पर लगा दिया सब्जेक्ट में, तो इसकी जो वर्ब है उसमें से एस को निकालना होगा हमें। तो हु की जगह हमने फार्मर्स लिखा है, ग्रोज की जगह ग्रो लिखा है, food for us, food for us. तो आंसर आपका बन गया है। क्वेश्चन था who grows food for us, कौन उगाता है भोजन हमारे लिए, तो हमने लिखा farmers grow food for us, किसान उगाते हैं भोजन हमारे लिए। तो ये इसका क्वेश्चन है, ये इसका आंसर हो गया। तो ध्यान रखिए, नीट एंड क्लीन और बहुत अच्छी हैंड राइटिंग में आपको करना है। सेकंड क्वेश्चन है, लाइन जरूर छोड़ दें बीच में। Question number 2, why do farmers स्प्रे, क्यों किसान do spray, यानी स्प्रे का मतलब होता है छिड़काव करना। क्यों किसान छिड़काव करते हैं? पेस्टिसाइड्स एंड इंसेक्टिसाइड्स। पेस्टिसाइड्स का मतलब होता है कीटनाशी और इंसेक्टी इंसेक्टिसाइड का होता है कीटनाशी यानी कीड़ों को मारने की दवाई, और पेस्टिसाइड्स यानी होता है जो ये पालतू या पालतू तो नहीं कह सकते, जैसे चूहे हैं, गिलहरी है, ये जो छोटे छोटे जीव है जो नुकसान पहुंचाते हैं, ये पेस्टी पेस्ट पेस्ट कहलाते हैं। तो उनको मारने या भगाने की जो दवाई होती है वो पेस्टिसाइड्स होती है। और जो इंसेक्ट होते हैं, जो कीड़े होते हैं, कीट कीट जिसको कहते हैं, उनको मारने की दवाइयां इंसेक्टिसाइड्स कहलाती है। तो पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड्स का स्प्रे, उनका छिड़काव why do farmers, किसान क्यों करते हैं? तो इसका आंसर आप लोगों को लिखना है कि किसान इसका छिड़काव क्यों करते हैं, यहां से आप लिख सकते हैं। तो ये दे की जगह यहां पर आप फार्मर्स लिख दें, F A R M E R S, farmers. Farmers also spray, किसान छिड़काव भी करते हैं पेस्टिसाइड्स एंड इंसेक्टिसाइड्स। पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड्स का स्प्रे भी करते हैं टू प्रोटेक्ट their crops, उनकी फसलों को प्रोटेक्ट करने के लिए, सुरक्षित करने के लिए, फ्रॉम हार्मफुल पेस्ट्स, नुकसान देने वाले पेस्ट से, एंड इंसेक्ट्स से। इंसेक्ट्स यानी होते हैं कीट, कीट जिसको हम कीड़े कहते हैं, लट कहते हैं, और पेस्ट का मतलब होता है ऐसे थोड़े बड़े जानवर जैसे चूहा है या ये गिलहरी है, ऐसे जो जानवर होते हैं जो चीज़ों को कुतर देते हैं, नुकसान पहुंचा देते हैं। तो पेस्ट और इंसेक्ट्स, पेस्ट से बचने बचाने के लिए, फसल को पेस्ट से बचाने के लिए पेस्टिसाइड्स होते हैं और इंसेक्ट से बचाने के लिए इंसेक्टिसाइड्स होते हैं। तो उनको, उनसे अपनी क्रॉप को, अपनी फसल को प्रोटेक्ट करने के लिए, सुरक्षित करने के लिए वो करते हैं। तो ये यहाँ से लेकर यहाँ तक का इसका आंसर आपको लिखना है। चलिए आज इतना ही हम लोग करेंगे। I have given you sufficient written work for today. आज मैंने आपको सफिशिएंट वर्क दे दिया है, आज के लिए पर्याप्त मैंने वर्क दे दिया है आपको। मैं फिर से बताना चाहूँगा, एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर ए के अंदर ये फोर क्वेश्चंस हैं जो एमसीक्यू हैं। क्वेश्चन नंबर बी के अंदर फाइव हैं जो कि फिल इन the blanks हैं। क्वेश्चन नंबर सी में ट्रू फॉल्स हैं जो कि फाइव हैं, और क्वेश्चन नंबर डी में आंसर these questions में अभी और भी क्वेश्चंस हैं, लेकिन हमने फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन को किया है।
So do this written work in a good handwriting surely. निश्चित रूप से आपका जो वर्क है वो आप बहुत ही अच्छी हैंडराइटिंग में करें ताकि आप भी इसको रीड कर सकें जब आपका टेस्ट हो, आप इसको लर्न कर सकें, आप इस रिटन वर्क को यूज कर सकें जब भी आपको इसकी आवश्यकता हो। इसलिए अपनी जो हैंडराइटिंग है उसके, उसके लिए हमेशा अवेयर रहें, केयरफुल रहें और अपनी हैंडराइटिंग को कैसे हम अच्छा बना सकते हैं तो पेंसिल को शार्प करते रहें, बीच-बीच में से डार्क लिखने की कोशिश करें और जो लेटर्स के साइज और शेप है वो प्रॉपर रखने की कोशिश करें। Okay dear students, we will meet now in next video. See you and bye.